राचीन काल में डंधन्वा नाम का एक राजा था उसके एक पतनी थी उसके चार बहुत संदर संदर फुत से बहुत ही शुखी था यहां सोचता कि मैंने कौन सा ऐसा पुन्र का काम किया था कि मुझे सब सुख है एक दिन भय सिकार खेलने गया और सिकार खेलते खेलते जंगल में अकील अपड़ गया तो भय जाकर एक बट ब्रक्ष के नीचे बैठ गया और राजा वहां बैठ कर सूचने लगा वहां सोच रहा था कि मेरे कौन से पुन है कि मुझे इतना अच्छा राज पत्नी पुत्र प्राप्थ हुए तभी वहां पर एक तोटा आकर बैठ गया और बट ब्रक्ष के पिड़ पर बैठ गया और वहां वह बाणी बोलता हुगा कहने लगा राजा वह तोटा कहने लगा वहां पर बाणी बोलता हुगा एक तोटा आया और राजा को अकेला बैठा देखकर वह शुक बार बार एक ही इसलुक बोलता रहा तुम प्रत्वी में अत्यंत सुख को देखकर सार बस्त को नहीं विचारता तो कैसे पार पहुँचेगा यह बाणी सुनकर राजा आश्चर चकित हो गया और सोचने लगा कि यह कौन है यह शुड्यों है क्या जो मुझे ग्यान देने के लिए आए है इसी चिंता में राज में लोटाया तभी उनके यहां बालमीक रिशी आये और राजा ने बालमीक रिशी से पूछा कि हे राजन मुझे एक तोटा मिला था और बार बार एक ही सब्द भोल रहा था इसका क्या कारण है तो राजा ने कहा, कि तुम उस जनम में सुदेव नाम के एक ब्राम्मा थे, बहुत ही अच्छे सत्वादी, जितेंडरी और बहुत ही अच्छे करम करने वाले थे, और तुम्हे भी एक दुख बहुत ही सताता था, कि तुम्हा यहां कोई संतान नहीं थी, अताहिछ तुम हमे तुम्हें बार बार समझाती रहती थी और कहती रहती थी कि हे प्रभु भजन करो भजन करो भजन करने से सब चीज की प्राप्टी हो जाती है तब तुमने विश्नु भगवान का भजन किया और विश्नु भगवान का बहुत अधिक भजन करने से एक दन विश्नु भगवान संतान सुख नहीं है तो तुम वहां पर मूर्शिठों कर गिर पड़े तभी गर्ण जी ने कहा कि ये प्रभू तुम तो सबके दुखों को दूर करते हो अटा इस दमपत्ती का भी दुख दूर करो और भगवार ने का ठीक है मैं तुम्हें एक पुत्र देटा हूं और तुम ने कहा कि तुम्हारा पुत्र तो बड़ा ही भागवान है बहुत ही अच्छा है लेकिन इसकी आयू तो सिर्फ सोला बर्स की है सोला बर्स बाद यह जल में डूपकर मर आएगा तो तुम्हें बहुत दुख हुआ और रोने लगे तब भी गौत्मी ने कहा कि ये पती देव किसी की भी कोई भी फलताने के लिए शिर्फ सिरीहरी का पूजन करना चाहिए तो तुमने फिर से सिरीहरी का पूजन शुरू कर दिया और उनके प्रताप से तुम दुख भूल गये लेकिन सोला साल की आयू होते ही तुम्हारा बच्चा एक दन पोखर में नहाने गया और दूब गया जब मित्रों ने आकर बताया तो तुम रोने लगे और उस बालक को पोखर मेंसे निकाल कर और अपनी गोद में रखकर बिलाप करने लगे बिलाप करते करते तुम्हारा बिलाप देखकर मेग भी बरसने लगे और मेग इतने बरते तुम्हारे दुख में इतने बच्चे को गोदी में लिए हुगे बैठे ठे और ना खाया ना पिया और ना सोय तो पुरसोत्तम मास था इसलिए पुरसोत्तम भगवान कृष्ण भगवान आ गए और कृष्ण भगवान ने कहा यह सुद्धो तुम क्यों रो रहे हो तो तुमने बताया कि मेरा पुत्र मर भगवान ने कहा तठास्तु तुमारा पुत्र बारा हजार वर्स तक जीएगा और तुमारा पुत्र जीवित हो गया और जो है का कहलाते हैं तुम भी अच्छे निश्चिंत होकर भगवान का भजन करने लगी तुमारी पत्नी भी निश्चिंत होकर भगवान का भजन करने लगी और पुत्र भी अच्छा हुगा और वही पुत्र शुक देव जो तोटा था वह ही उस बट ब्रक्ष पर बैठ कर तुम्हें ग्यान दे रहा था कि हे पिता तुम इस भवसंसागर से पार हो जाओ और पुषुत्तम भग्वान की पूजा करो जिससे तुम्हें सब सुख मिलेगा अंजाने में तुमने पुर्षुत्तम मास की पूजा की थी तो तुम्हें म्रत पुत्र भी तुम्हारा म्रत पुत्र भी जीवित हो गया था इसलिए तुम फिर से पुर्षुत्तम मास में पुर्षुत्तम भग्वान की पूजा करो और बैकॉंट लोग को प्राप प्रेफ बीबनो